कुछ लोगों के लिए कितना अच्छा कर लो कुछ लोगों के बिना स्वार कितनी भी भलाई कर दो वो अडिया, अकडू और घमंडी ही रहते हैं क्या मतलब है तुम्हारा? वही, जो आप समझे ओ, आपको कुछ समझ कहा आता है कोई बात में, मैं समझा देतीन है मेरा मतलब आपका ट्रांसफर कैंसल होने से था आज आपका ट्रांसफर कैंसल हुआ तभी आपके और समराट दादा की बीच की दूरियां खतम हुई है तभी आपको आपका जीवा वाफस मिला है लेके नहीं, आप तो है मिस्टर खडूस जासूस आपको किसी के अंदर के अच्छा ही गोड़ी ना नज़र आती है आप तो सिर्स कमियां डूर्टी, कमियां नज़र आती है बस, और गुशने वह, एक मिनिट वह एक बात बताओ, वह जो डियाईजी सवर के ओफिस में वह बैग था, वह वो तुम्हारा ही था ना? वाँ, आप तो सर्व ग्यान ही निकले विराज सर मुझे तुम्हारे साथ कोई बहस नहीं करनी है क्योंकि हम बहस करेंगे, हमारी आवाज उठेगी तो सम्राठ के कमरे तक जाएगी और वो डिस्टरब हो जाएगा जो कि मैं नहीं चाहता हूँ आप नहीं चाहते? या पाखी दीधीन आपको मना किया है कुम्हारी प्रोब्लम क्या है? तो सीरिस्ली, वाट इस यो प्रोब्लम? या कहीं पाखी जो कह रही थी वो सच तो नहीं है कि तो मुसे खुश नहीं देख सकती? बताओ ऐसा नहीं है विराट सर कि मैं उन्हें खुश नहीं देख सकती बल्कि सच तो यह है कि मैं उनकी खुशी के पीछे का बनावटी पन साफ साफ देख सकती हूं. लेकिन वो आपको नजर नहीं आएगा ना? आएगा भी कैसे! कैफे में बहाए पाक्य दीदी के आसुओं ने आपकी नजरों को दुन्दला जो करती आए! अब वेडिन वर देट, बोलो! और इतना काफी नहीं था कि आप इतनी रात को उनके कमरे में उनने डिस्टाब करने पहुच गए! सम्राट दादा को कैसा लगेगा? जब सम्राट दादा यहां नहीं थे, तब पाक्य देथी! ना दिन देखते थी, ना रात! बस हमारे कमरे में टपक पड़ती थी! बिना बात की मुसीबते खड़ी किया करती थी! अब आप भी वैसा ही कर रहे हैं, विरात सर! चलिए, मान लेते हैं! मान लेते हैं, पाक्य दीदी सम्राट दादा के साथ खुश है! तो आपके यह जो हरकते हैं, उन्हें जादा दिन तक खुश नहीं रहने देगी! और सम्राट दादा और पाक्य दीदी को एक भी नहीं होने देगी! क्या जरूरत थी खुड़ते के लिए अभी रात को जाके थैंक्यू बोलने की? सुभे नहीं बोल सकते थे, लेकिन नहीं आपको तो अभी जाके थैंक्यू बोलना था! पता है क्या? कभी-कभी मुझे लगता है ना कि आ और पाक्य दीदी एक जैसे ही है! आप भी तो नाटक ही कर रहे हैं! कैसा नाटक? यहीं दिखाने का? कि मैं भी यहीं चाहता हूं! सम्राठ और पाखी एक हो जाये! Just shut up. Shut up! तुम्हार में शकल नहीं देखना चाहता हूं मैं! आझ तो मैं भी आपकी शकल नहीं देखना चाहती हूं! मत देखो तो पर अभी तो आपको मेरी बातों पर गुस्सा आ रहा है विराच सेर पर एक दिन आपको एहसास होगा कि मैं क्या कह रही थी लेकिन तब तक देर हो चुके होगी बहुत देर क्याल्शयम, प्टाशयम साही, यह देख मेरी साड़ी यहां कोने में क्यों बैठी है पढ़ाई कर रही हूं वो तो दिख रहा है ना पर गुड मानिंग गुड तो बहुत है आज की मॉनिंग आज घर में तनी अच्छी पूजा जो है और मुझे बताना नीचे एसे बिस्तर क्यों बिछाया हुआ है क्या हुआ अबु बुमेया अज़ वो चोड़ देख मेरी सारी प्रिटी है ना आज ना तुने मुझे तियार होने में हेल्प करनी है मुझे ना पूजा में सबसे सुन्दर दिखना है ये तेख दो एरिंग लाइंग ये बता इस साडी के साथ कांसे एरिंगस बाच करेंगे ये वालए ये फिर आज दोनोहे अच्छी है क्या दोनोहे अच्छी है मतलब मैं एक कान में ये पहनूंगी हां और दूसरे कान में ये लटकालूंगी क्या सभी नहीं नहीं बॉड़ थी किया आप फुद इतनी सुंदर हैं किया पोई से भी यह रिंग पहनेंगी ना सुंदर ही लगेंगी हाँ वो तो मैं हुई हाँ तो कोई भी पहन लीचिये बस मुझे अभी पढ़ने दीजे कुछ दिनों में मेरी टेस्ट आने वाले हैं तो तो वो सिर्फ तेरी वजास है अगर तो सम्राठ को वापिस नहीं लाते तो सब घरवाले इतना खुश कैसे होते इस घर में इतना ग्राइंट फंक्शन कैसे होता बता देखी बुआ मैं भी बहुत कुछ हूँ कि घरवालों को खुशी मनाने का मौका मिला लिकिन प्लीज आप न मुझे इस सब से दूर रखिये मुझे अकेले रहने दीजे मैं इस सब का हिस्सा नहीं बनना चाहती है मैं तूने कह दिया और मैंने सुन लिया और डोंट एक्सपेक किना मैं मान भी जाओंगी जल तू भी मुझे अपनी साड़ी दिखाना मैं तो देखूं पत्र लेगा ने तुझे कैसी साड़ी किफ की है और जोल्वी तो मैं ही डिसाइड करूंगी आज त्यार होते हैं मैं अल्रेडी तैयार हूँ पूजा के लिए नहीं कॉलिज के लिए कॉलिज के लिए कॉमॉन सै आज घर में ग्रह शांति की और सते नरायन जी की पूजा है सब तैयारियों में लगे होय है तुझे भी इस पूजा का हिस्सा बनना है कॉलिज नहीं जाएगी मैं किसी जंगल हूँ, जंगली हूँ, इम्मेचुर हूँ, कुछ भी बोलती हूँ, तो बस, आप ना, मुझ पर और मेरी किसी भी बात पर ध्यान मत दीजे, और आप प्लीज जा के पूझात लिए तयार हुए और मुझे ना, पढ़ाए, प्लीज, पढ़ाए करने दीजे, अरे तो ये तक्या लेके कैसे तू बाहर सोया था क्या, इस कमरे में इसनी शांती ही का है, जो कोई चैन से सो सके है यहां पर हाँ हाँ, मैने तो इनके बिस्तर में कील गाड़ी हुई है ना, जो लेटते ही ने चुगने लगती है Bu-a, इसे कह दीजे के मैं से बात ने कर रहा हुँ Bu-a मैं बेना, आप से बात कर रहा हुँँँ तो ये कोई गलत फ्यमी ना पाले विरो गलत फ्यमी कि तो चलती फिरती दुकाने ए ए खुद है बोल दीजे Bu-a, इनसे कह दो कि ये अग्नी हद मेरे अच्छा, गर हद में नहीं रहा, तो क्या करेंगी? यह भी जरब पूछ लीजी. पूछी की कोई ज़रवद नहीं हुआ, क्योंकि यह बात तो हर कोई चांटा है. कि अगर सही जोशी का उपरी माला हिलाना, तो वह क्या कर सकती है? उपर का माला हिले या ना हिले मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप ऐसे एक चोटी सी बात समझा दीजे कि यह इस फैमिली की इस परिवार की सदस्य है, और आज इससे पूजा में शामिल होना है, अगर ऐसे ऐसा लगता है कि आज एक कॉलिज जाएगी तो यह गलत क्या है कि मैं एसे कोलेज नहीं जाने दूमा वह यह जाएगी मुझे दंकी दे रहे, कोलेज नहीं जाने के लिए मजबूर करेंगे यह तुम क्या दोनों बच्चों की तरह लग गए हो ना इसे जो समझना है समझ सकती है, कह दीजए भूस, बस करो ना तुम तोनों तुम इधर कभी उदर कभी इधर कभी उदर अरे तुम दोनों को आपस में बात करनी है ना तू सीधा करो ना दारेक्टिक दूसरे से मुझे पीछ में क्यों पज़ आ रहे हो विरू इधर देख और तू इधर देख अब दोनों आ आपस में एक दूसरे से बात करो मुझे बच् पती होने का जो शयद तुम भूल गई हो, या पतानी जो भी मानती हो, लेकिन हो तो में तुम्हारा भी भी पती ही। वाव, कितने प्यार से बात कर रहे हो ना एक दूसरे से दोनों, कि सांप और नेवले को भी शरम आ जाएगी तुमको देख के अरे, कैसे बात कर रहो एक दूसरे से? जानी दुश्मन हो क्या? अगर जानी दुश्मन लग रहे हैं तो ऐसा ही सही, लेकिन आज में सही की मनमानी नहीं चलने दूँगा क्या कर्येंगे, आप利ा ringsay? नए, कर क्या लेंगे आप? पहली की तरा घर से निकाल देंगे. घर सी निकाल लेंगे ना, थीक है? मैं आपका काम आसान कर देती हूँ। यह क्या कर रही हो त्म? जुँ अप देखने। आप मुझे घर से निकाल देना चाहते हैं तो जब मैं खुद अपनी मर्जी से घर चोड के जा रही हूँ, तो अपको प्रॉब्लम के है? प्रॉब्लम है तुम्हारा दिमाग जो कुछ भी उटपटांग सोचते रहता है, और नहीं, मैं तुम्हें गर से बाहर नहीं निकाल रहा हूँ, इन फैक्ट तुम्हें पता ही नहीं कि मैं क्या करूंगा, अगर तुम्हें उचसे ऐसी बहस करती रहे ना तो मैं, मैं तुम्ह नहीं से बहुत नर्मी से पेश आहा हूँ इसके साथ, इसलिए इसने यह रूप मेरा कभी देखा नहीं, अब मैं तुम पर पती होने के अपने सारे हंग इस्तमाल करूंगा, और तुम्हें मेरे हर कहीं बार सुननी होगी बर एमियत देनी होगी आप मेरे साथ ऐसा बरताः क्यों कर रहे हैं, विराचर? क्योंकि तुम्हें मेरे सामने कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा है, साई. क्योंकि प्यार से कही बाद तुम्हे समझ कहा आते हूँ. ओफु! पर गॉट सेख, शान तो जो तुम दोनों. और विरो, तुम रिलाक्स करना, मैं बात करती हूँ. साई, तु कहीं नहीं जाएगी ना, रुखेगी न यहीं पर? साई, मैं बितो तेरी हर बात मानती हूँ ना, तो आज तु एक मेरी बात मान ले ना, बोल दे वीरू को कि मैं कही नहीं जाओंगी, यहीं रहूंगी, हाँ? नहीं बुआ, आपको नहीं पता ही हाँ क्या चल रहा है? फिराट सर के गुस्से के पीछे की असली वज़ा क्या है? अभी भी इसके मन में कोई और ही कहानी चल रही है इसी के वज़े से, इसी के वज़े से मुसीबत में पड़ती है इसकी जिद इसका सबसे बड़ा दुष्मन है तुम हमेशा खुद को पाखी से कंपेर करती हो, अब समझ आया सब क्यू उसे पसंद करते और तुम्हें नहीं तुम्हारे इस जिदी पने की वज़े से बाखी इस घर के नियम, काइदे, ट्रडिशिंज, सब कुछ मानती है सब की बात सुनती है लेकिन तुम, तुम सिर्फ अपनी सुनती हो, सिर्फ अपनी मानती हो, सिर्फ अपनी चलाती हो फिर ग्रद में कई मोके दिये गए हर चीज में छूट दी गए इस परिवार ने तुम्हें प्यार दिया है मान दिया है तो क्या उनके प्रतिख इतना भी फर्ज नहीं बनता तुम्हारा परिवार को मान देने के लिए कि हमें एक ऐसी पूजा का हिस्सा बनू? जिसके पेचे की नियती ठीक है। ये क्या कह रही है थूसरी? सारे परिवार वालों की पूजा के लिए बहुत अच्छी नियत है. सब परिवार बाले चाहते हैं कि बहुत अच्छे से सम्राठ और पत्रलेखा को एक जोड़े के रूप में आशीरवाद दे और पाकी दीदी बो क्या चाहती है पत्रलेखा क्या चाहती है मतलब देखो सौ बात की एक बात है मैं तुम्हें कॉलेज जाने नहीं देने वाला हूँ बात कर दो अच्छा मैं भी देखते आप मुझे कॉलेज जाने से कैसे रोपते हैं बुआ अब जरा नीचे जाएं मैं आता हूँ ओए हुए मतलब लडाई जगडा तो मेरे सामने और सुला आपस में अकेले अकेले बढ़िया है चलो जाती हूँ कैसे रुखेंगे विराद से आप मुझे ऐसे आओ विराद से आपको पता भी है आप क्या कर रहे हैं अब तुम मुझे दंकी दे रही हो आप क्या बुरा होगा प्लीज बताना मुझे अब तुम मैं समझ आजा आजाना जाए कि कोई भी तुमे इस इस कमरे से भाहर ने निकाल सकता तुम अंधर ही रहने वाली है कही नहीं जाने वाली है Just wait and watch. दर्वार्चा खोलिया, आप ऐसे नहीं कर सकते, विराच्चा! क्या? कुछ सौरी जिसा सुनाई दिया मुझे. क्या है ना कि बाहर तक आवाज नहीं आ रही है? और जोर से बोलना पड़ेगा. मैं कोई सौरी वारी नहीं बोलने वाली है अपते. दर्वार्चा कोलिये! अपता कान बच रहे हैं मेरे. अरे? कि सच में मुझे कमरे में बन करके चले गए? मिराच्चा? मिरा में मिरा रहे हैं में आवार्चा?